हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं सीए चंचल आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel SRTC legal help Hindi में। आज की इस video में हम आधार कार्ड को pan Card से लिंक करने के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं। अगर आपने अब तक अपने आधार को पैन से लिंक नहीं करवाया है तो अब ज़रूर करवा लीजिए। अगर इस लास्ट डेट तक आपने नहीं करवाया तो आपको कई सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ सकता है। अब क्या आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी, आधार कार्ड को pan Card से लिंक करने की लास्ट डेट क्या है, क्या लेट फीस लगेगी, क्या इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं, किसको यहाँ पर लिंक करवाने की ज़रूरत है, किसको नहीं है, तो आज इस बारे में हम सब कुछ देखने वाले हैं। तो हमारे साथ video में अंत तक बने रहिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यह video आपके लिए किस तरीके से हेल्पफुल रही। Who is required, मतलब यहाँ पर किसको जरूरत होती है Pan Card को आधार कार्ड से लिंक करवाने की। देखिए एवरी पर्सन हैविंग पैन और आधार, जिस भी पर्सन के पास यहाँ पर Pan Card और आधार कार्ड है उनको इन्हें लिंक करवाने की जरूरत है। माइनर देखिए, चाहे अगर आप माइनर हैं उस सिचुएशन में भी आपको Pan Card से आधार कार्ड को लिंक करवाने की जरूरत है। ऐसे देखिए लेडीज और हाउसवाइफ, या फिर अगर आप चाहे अपनी रिटर्न भर रही हैं, नहीं भर रही हैं, कोई इनकम है या नहीं है, चाहे आप स्टूडेंट हो, हर सिचुएशन में यहाँ पर अगर आपके पास Pan Card और आधार कार्ड है तो आपको लिंक करवाने की ज़रूरत है। और देखिए यहाँ पर किसको ज़रूरत नहीं, is not required, कोई एनआरआई है या फिर not a citizen of India है, या फिर देखिए सुपर सीनियर सिटीजन है, मतलब 80 ईयर प्लस पर्सन है, उसको भी यहाँ पर जरूरत नहीं है। देखिए रेजिडेंट ऑफ सम स्टेट्स, मतलब कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर आधार कार्ड कंपलसरी नहीं है, लाइक आसाम, मेघालय, जम्मू एंड कश्मीर। तो अगर आप वहां के रेजिडेंट हैं उस सिचुएशन में आप पर कोई कंपल्शन नहीं है कि आप Pan Card को आधार कार्ड से लिंक करवाएं। ऐसे ही देखिए एचयूएफ, फर्म और कंपनी, देखिए इन तीनों के केस में आधार कार्ड एप्लीकेबल ही नहीं हो सकता। तो आधार कार्ड एप्लीकेबल ही नहीं होता तो आधार कार्ड से Pan Card को लिंक करवाने वाली यहाँ पर कोई जरूरत भी नहीं अप्लाई होती। अब नेक्स्ट देखिए इसकी लेट फीस क्या लगने वाली है और क्या लास्ट डेट है इसकी। कार्ड को Pan Card से लिंक करवाने के लिए क्या क्या चाहिए होता है, क्या रिक्वायरमेंट्स होती है, तो देखिए यहाँ पर आपके Pan Card और आधार कार्ड में कुछ डिटेल्स मैच होना जरूरी होता है। आपका जो भी नेम है उसकी बिल्कुल स्पेलिंग डिट्टो एग्जैक्ट मैच होनी चाहिए, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, ये मैच होना बहुत ज्यादा जरूरी है आधार कार्ड Pan Card में। बट फादर नेम अगर उसमें थोड़ा बहुत यहाँ पर डिफरेंस है Pan Card Aadhaar card में तो उसका कोई इश्यू नहीं है, यहाँ पर कोई इश्यू नहीं आएगा आपका लिंक करने में। बट यहाँ पर अगर आपके नेम में, डेट ऑफ बर्थ में, जेंडर में अगर कहीं पर भी डिफरेंस है तो पहले उससे आपको करेक्ट करवाना पड़ेगा, फिर आपको लिंक के लिए रिक्वेस्ट डालनी पड़ेगी।
क्वेश्चन इस डेट से पहले पहले pan Card को Aadhar Card से लिंक नहीं करवाया तो देखिए कई आपको Consequences फेस करने पड़ सकते हैं। लाइक सबसे पहला इंपॉर्टेंट, आपका पैन इनऑपरेटिव हो जाएगा, मतलब लाइक आपने कभी पैन बनवाया ही नहीं है, वो पैन यूजलेस हो जाएगा। और देखिए अगर आपका Pan Card यूजलेस है तो वो कहीं पर भी केवाईसी डॉक्यूमेंट के तौर पर भी यूज नहीं होगा। अगर Pan Card केवाईसी डॉक्यूमेंट के तौर पर यूज नहीं होगा तो इसका मतलब क्या, आप अपना बैंक अकाउंट भी ओपन नहीं करवा पाओगे। देखिए आप अपना बैंक अकाउंट भी ओपन नहीं करवा पाएंगे। ऐसे ही आप इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल नहीं कर पाएंगे। तो इनकम टैक्स की रिटर्न कई सारी चीज़ों में ज़रूरी होती है, जैसे इंश्योरेंस में ज़रूरी होती है, अगर आपको यहाँ पे फॉरेन के लिए वीज़ा चाहिए उसके लिए ज़रूरी होती है। ऐसे ही अगर आपको लोन वगैरह के लिए अप्लाई करना है तो भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो आप उन सभी सिचुएशन में I am face करनी पड़ सकती है। सिमिलरली देखिए आप कोई भी शेयर मार्केट में ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि शेयर मार्केट में ट्रांजैक्शन करने के लिए पैन नंबर बेस्ड ही रजिस्ट्रेशन होता है, उसके लिए पैन नंबर होना ज़रूरी होता है। ऐसे ही ये देखिए अगर आपकी pending ITR will not get processed, मतलब क्या हुआ, अगर 31 मार्च 2023 के बाद आपकी कोई भी आईटीआर प्रोसेस होनी पेंडिंग है ना, तो वो यहाँ पर प्रोसेस नहीं की जाएगी और उसे ऐसा माना जाएगा कि आपने वो रिटर्न भरी ही नहीं है। ऐसे देखिए मेन जो आपको कॉन्सिक्वेंस फेस करने को देखने को मिलेगा वो होगा कि आपको टीडीएस का रेट हाई रेट पर लगेगा। मतलब एफडी का जो इंटरेस्ट होता है उस पर जितने भी पैन होल्डर्स होते हैं उनके लिए तो 10% टीडीएस डिडक्ट किया जाता है, बट जो नॉन पैन होल्डर्स होते हैं उनके लिए 20% डिडक्ट किया जाता है। तो अगर आपके पास Pan Card यहाँ पर नहीं हुआ, मतलब आपका Pan Card इनऑपरेटिव हो गया, तो और आप अगर एफडी पर इंटरेस्ट कमा रहे हैं तो उस पर आपका जो टीडीएस का रेट है यहाँ पर 20% एप्लीकेबल होगा और उस टीडीएस को आप यहाँ पर रिफंड भी नहीं करवा पाएंगे, क्योंकि आप रिटर्न तो भर ही नहीं सकते, आपके पास पैन नंबर तो है ही नहीं, तो आप यहाँ पर रिफंड भी क्लेम नहीं करवा पाएंगे, जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ऐसे ही देखिए नेक्स्ट, अगर आप कोई भी 50,000 से अबव की ट्रांजैक्शन करते हैं तो हो सकता है कि आप पर 10,000 रुपये का फाइन भी अप्लाई हो जाए। यहाँ पर।